Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan history में अपन बात कर रहे थे पॉलिटिकल अवेयरनेस राजस्थान में कब किस तरीके से फैली, कब यहाँ के लोगों में एक तरीके की अवेयरनेस आई या फिर वो अलर्ट होना शुरू हो गए थे कि भाई हमें भी हमारे राइट्स को कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि अंग्रेज़ सरकार एक तरफ और दूसरी तरफ जो राजे रजवाड़े थे उन्होंने मिलकर के यहाँ के लोगों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार करना शुरू कर दिया था। तो उन अत्याचारों से, उन एट्रोसिटीज़ से खुद को कैसे प्रोटेक्ट करें, या जो सोशल इविल्स थे या सोशल सर्विसेज जो चलती थी, कंडक्ट जो हुआ करते थे, जिसकी वजह से कॉमन मैन को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता था, उनसे बचने के लिए एक तरीके से पॉलिटिकल अवेयरनेस, पॉलिटिकल अवेकनिंग आना शुरू हुई थी। अपन कह सकते हैं लास्ट एंड ऑफ, अपन बोल सकते हैं nineteen century and starting and और we can say beginning of twentieth century. ठीक है, तो देख लेते हैं इस पूरे कैंपेन में पॉलिटिकल अवेयरनेस को स्प्रेड करने में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस ने अपना रोल प्ले किया था। देख लेते हैं इसमें जो भी इम्पोर्टेंट हैं उनके बारे में अपन डिटेल स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले है राजपुताना मध्य भारत सभा। इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम्स के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो जो फैक्चुअल चीज़ें हैं ना वो आप एज इट इज़ याद रखना, ठीक है। जैसे राजपुताना मध्य भारत सभा ये कब स्टैब्लिश हुई थी? 1918 में। इसका कांग्रेस से कोई लेना देना था? जी बिल्कुल, कांग्रेस का सेशन चल रहा था 1918 में, तो वहाँ पर दिल्ली में इसको स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। इस सेशन के जस्ट बाद में ही जमनालाल बजाज, गणेश शंकर विद्यार्थी, विजय सिंह पथिक, स्वामी नरसिंह सरस्वती, इन्होंने मिलकर के फिर राजपुताना मध्य भारत सभा को स्टैब्लिश किया 1918 में। कहाँ पर? वहीं पर एक मारवाड़ी लाइब्रेरी थी, वहाँ पर ही दिल्ली में, ठीक है। मेन एम क्या था इस सभा का कि एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट स्टैब्लिश की जाए, एक तो प्रिंसली स्टेट्स में, दूसरा जो कांग्रेस की मेंबरशिप है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना। कहने का मतलब कि एक तो सरकार को जिम्मेदार बनाना कि भाई लोगों के लिए आप काम करो, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट स्टैब्लिश करने की बात की गई। जैसे आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं, वो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट्स हैं, वो अपनी इच्छा से आर्बिट्रेरी स्टेप्स नहीं ले सकते, उनको कहीं ना कहीं अपनी अकाउंटेबिलिटी के बेसिस पे काम करना होता है कि भाई हर पाँच साल के बाद में इलेक्शन होंगे और उन इलेक्शंस में हमें जवाब देना पड़ेगा कि पिछले पाँच सालों में हमने क्या किया। जैसे अभी नरेंद्र मोदी सरकार चल रही है, तो अगर वो लोग अच्छे से काम नहीं करते हैं तो आने वाले पाँच साल के बाद में, मतलब 2024 में इलेक्शन होंगे, तो क्या वापस से गवर्नमेंट आएगी उनकी? नहीं ना। तो इसलिए उनको अच्छा परफॉर्म करना है उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो ये डिमांड करनी शुरू कर दी थी इस राजपुताना मध्य भारत सभा के द्वारा राजस्थान में कि एक तो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट स्टैब्लिश की जाए इन प्रिंसली स्टेट्स में, जहां पर राजे रजवाड़े अपनी दादागिरी चलाते थे, और दूसरा लोगों को कांग्रेस की मेंबरशिप दिलाना, कांग्रेस ज्वाइन करवाना। फिर बात आती है राजपुताना मध्य भारत सभा का हेडक्वार्टर कहाँ था, तो हेडक्वार्टर था इसका कानपुर में। ठीक है, अब इसके दो सेशंस की अपन बात करते हैं, session second and third. Second session की सिग्निफिकेंस तब हो जाती है जब इसका सेकंड सेशन जो था वो कांग्रेस के अमृतसर सेशन के अलोंग विद ही था, मतलब साथ साथ में ही था पहला तो। ठीक है, तो इस तरीके से दूसरा सेशन कांग्रेस के साथ में हुआ। फिर तीसरा सेशन किस लिए सिग्निफिकेंट हुआ, ये हुआ तो था अजमेर में 1920 में, तो आप देख लो 1918 में स्टैब्लिश हुआ, 1919 में दूसरा सेशन, 1920 में तीसरा सेशन, ऐसे करके एनुअल सेशंस हो रहे हैं इसके। तो तीसरे सेशन हुआ था इसका कहाँ पे, अजमेर में, और इस सम्मेलन में इसके प्रेसिडेंट बने थे जमनालाल बजाज। तो इससे एसोसिएटेड कौन-कौन से पर्सन्स थे वो अपन ने इस पैराग्राफ में देखे, तो ये नाम आप याद रखना। नेक्स्ट अपन देख लेते हैं राजस्थान सेवा संघ। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया गया था। इसको स्टैब्लिश किया गया था 1919 में महाराष्ट्र के वर्धा में। ठीक है, the Sangh was establish in 1919 Wardha of Maharashtra. इसमें विजय सिंह पथिक, अर्जुन लाल सेठी, जमनालाल बजाज, केसरी सिंह बारेठ, हरि भाई किंकर और रामनारायण चौधरी जैसी पर्सनैलिटीज़ थी, लीडर्स थे। इन्होंने मिलकर के एफर्ट्स लगाए और फिर ये राजस्थान सेवा संघ स्टैब्लिश किया। ठीक है, राजस्थान सेवा संघ, और ये अब यहाँ पर अगर संघ लिखा हुआ मिले तो आप ये समझना कि राजस्थान सेवा संघ की बात कर रहे हैं। संघ ने पीजेंट मूवमेंट, जो भी जो खेतीहर मजदूर थे उनके जितने भी मोमेंट नहीं है, मूवमेंट है ये, जो भी आंदोलन चल रहे थे उनको गाइड करने का बहुत ही अच्छे से काम किया था, जैसे कि बिजोलिया आंदोलन और बेगू आंदोलन। इसी तरीके से सिरोही और उदयपुर में भी भीलों द्वारा आंदोलन चलाए जा रहे थे, जैसे एकी आंदोलन के बारे में, इनके बारे में अपन आने वाले एक दो वीडियोस में पढ़ेंगे। तो इन आंदोलनों में भी इस राजस्थान सेवा संघ ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इनको गाइडेंस देने के लिए। विजय सिंह पथिक को राजस्थान सेवा संघ का प्रेसिडेंट बनाया गया था, तो रामनारायण चौधरी को मिनिस्टर बनाया गया था। ठीक है, राजस्थान केसरी नाम से एक न्यूज़पेपर भी शुरू किया गया था। न्यूज़पेपर्स के बारे में अपन ऑलरेडी बात भी कर चुके हैं। तो राजस्थान केसरी नाम से एक न्यूज़पेपर भी शुरू किया गया था जो कि वर्धा से ही पब्लिश होता था, और उसकी शुरुआत हुई थी 22 अगस्त अक्टूबर 1920 से। इसमें मेन काम क्या था इस न्यूज़पेपर का, सेम चीज़ अपन बात क्या कर रहे हैं, political awakening, political awareness in Rajasthan, तो वो काम किया करता था राजस्थान में पॉलिटिक्स को प्रोपोगेट करने का काम। विजय सिंह, विजय सिंह पथिक जो था इस राजस्थान केसरी का मेन एडिटर था, और रामनारायण चौधरी इनको असिस्ट किया करते थे, मतलब वो को एडिटर थे।
तो इस तरीके से राजस्थान केसरी ये जो न्यूज़पेपर था ना, ये राजस्थान का पहला न्यूज़पेपर था जो यहाँ के लोगों ने शुरू किया था। शुरू तो हुआ बेशक वर्धा से, बट शुरू किया गया था किसके द्वारा? राजस्थान के लोगों के द्वारा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस तरीके से। विजय सिंह पथिक जो थे वो 1921 में राजस्थान लौटे थे, तब इन्होंने हेडक्वार्टर स्टैब्लिश किया इस Rajasthan Seva Sangh का अजमेर में। ठीक है, तो Rajasthan Seva Sangh की स्थापना तो हो गई थी 1919 में ही वर्धा महाराष्ट्र में, पर राजस्थान में कब स्टैब्लिश हुआ? 1921 में, जब विजय सिंह पथिक राजस्थान आए थे। उन्होंने फिर हेडक्वार्टर कहाँ पर स्टैब्लिश किया? अजमेर में। यहाँ पर आने के बाद में एक न्यूज़पेपर शुरू किया गया जिसका नाम था नवीन राजस्थान, जो कि अजमेर से जिसका पब्लिकेशन होता था। फिर क्या ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस नवीन राजस्थान को बैन कर दिया ना, तो इस वजह से इन लोगों ने पहले ही तरुण राजस्थान नाम से न्यूज़पेपर शुरू कर दिया। कहने का मतलब है नवीन राजस्थान नाम के न्यूज़पेपर को जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बैन किया तो एक लूप होल निकाला, एक ऑप्शन निकाला कि किस तरीके से जो पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करनी थी राजस्थान में उसको कैसे कंटिन्यू किया जाए। तो दूसरा न्यूज़पेपर नवीन राजस्थान की जगह इशू कर दिया, दैट वाज तरुण राजस्थान। और उसका पब्लिकेशन भी कहाँ से चालू था? अजमेर से। ये जो न्यूज़पेपर था ना, ये पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड कर रहा था राजस्थान में। ठीक है, और राजस्थान में जब पॉलिटिकल अवेयरनेस की बात आए तो सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने वाला जो इंस्टीट्यूशन था दैट वाज Rajasthan Seva Sangh. ये अपने को याद रखना है। इसके अलावा इस सभा या इस संघ की बात करें तो ये 1920 में तीसरा सेशन हुआ अजमेर में, इसके बाद में फिर ये एक्टिवेट नहीं रह पाया, बट वो न्यूज़पेपर जो था वो कंटिन्यू चलता रहा। ठीक है, तो इस तरीके से अपन देख सकते हैं Rajasthan Seva Sangh ने कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। नेक्स्ट है Jaipur hitkarini Sabha. इसको स्टैब्लिश किया गया था अर्जुन लाल सेठी के द्वारा 1908 में, क्योंकि राजस्थान में अब धीरे-धीरे कहीं ना कहीं एक सोशल पॉलिटिकल अवेयरनेस जैसे आने लग गई, तो उसकी वजह से अर्जुन लाल सेठी, जैसे कि अपन ने बात की थी, अर्जुन लाल सेठी जी Rajasthan Seva Sangh से भी एसोसिएटेड थे, तो उन्होंने जयपुर में भी Jaipur hitkarini Sabha नाम से एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया। और इसके स्टैब्लिशमेंट के बाद में जयपुर में और राजस्थान में अगर बात करें तो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज स्टार्ट हो चुकी थी। और ये Jaipur hitkarini Sabha जो थी वो स्टैब्लिश की गई थी जयपुर में, और किसके द्वारा? एफर्ट इसमें मेन किसके थे? पंडित हीरालाल शास्त्री जी के। तो कहने का मतलब स्टैब्लिशमेंट में रोल किसका आ गया? अर्जुन लाल सेठी जी का, और साथ में आप देख सकते हो पंडित हीरालाल शास्त्री जी का, दोनों का रोल आ गया। इसके प्रेसिडेंट जो बने उनका नाम था बालचंद्र शास्त्री, जबकि इनके मिनिस्टर जो बने जयपुर हितकारिणी सभा के वो थे, उनका नाम था केसरलाल कटारिया। इस तरीके से यहाँ पर जब ये जयपुर हितकारिणी सभा इस्टेब्लिश की गई जयपुर में, तो आर्य समाज ने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इस डायरेक्शन में, इस स्टैब्लिशमेंट में, इस स्टैब्लिशमेंट के बेसिस पे जो एक्टिविटीज़ होती थी, रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़, उसमें भी आर्य समाज ने बहुत हेल्प की थी जयपुर हितकारिणी सभा की। नेक्स्ट जो है वो है मारवाड़ सेवा संघ जोधपुर। मारवाड़ जैसे कि अपन already regional, different regional names के बारे में देख चुके हैं, जोधपुर प्रिंसली स्टेट वाले रीजन को मारवाड़ बोल दिया जाता था, ठीक है। तो मारवाड़ वाले रीजन में एक इंस्टीट्यूशन, उसका नाम मारवाड़ सेवा संघ। अगर इसकी बात करें तो इसको स्टैब्लिश किया गया था 1920 में। एक ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन था जिसका प्रेसिडेंट जो था उसका नाम था दुर्गा शंकर। मतलब इसके प्रेसिडेंट कौन थे? डी स्मॉल हो गया, इसको कैपिटल कर लेना आप। दुर्गा शंकर जो थे वो इसके मेन प्रेसिडेंट थे और प्रयागराज भंडारी जो थे वो इसके मिनिस्टर थे। आप ये नाम ज़रूर ध्यान रखना प्रेसिडेंट और मिनिस्टर्स के। ओके, जोधपुर प्रिंसली स्टेट या जोधपुर प्रिंसली एस्टेट में ये पहला पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन था जो स्टैब्लिश किया गया। इसका संबंध एसोसिएशन Rajasthan Seva Sangh से भी था, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया? अजमेर में। और इसमें आप देखोगे जो इम्पोर्टेंट लीडर्स थे मारवाड़ सेवा संघ में, उनका नाम था जय नारायण व्यास, गिरधर लाल जैसलमेरिया, कानमल, भंवरलाल सराफ, ऐसे करके ये इम्पोर्टेंट वर्कर्स थे इस मारवाड़ सेवा संघ के। दूसरी बात अगर करें कि इसका मेन एम क्या था, तो वो था पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करना मारवाड़ के लोगों के बीच में। और इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के जो भी अनजस्ट एक्टिविटीज़ होती थी या फिर कोई भी आर्बिट्रेरी कोई भी एक्टिविटी हुआ करती थी, उन एक्टिविटीज़ को रोकना। ये देखो कॉमन लाइन मिलेगी आपको कि पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करना, क्योंकि अल्टीमेटली टॉपिक अपन क्या स्टडी कर रहे हैं, पॉलिटिकल अवेयरनेस के अंडर में चल रहा है ये सारा, ठीक है। इसके मेंबर्स जो थे ना वो अजमेर से जितने भी न्यूज़पेपर्स पब्लिश होते, होते थे ना, तो उनको अंडरग्राउंड डिस्ट्रीब्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया करते थे, जिससे कि जन जन में कॉमन जो मैन हुआ करते थे उनके पास में एक एक न्यूज़ पहुंचे और जो कमियां थी ब्रिटिश राज की या जो भी प्रिंसली स्टेट्स थे, प्रिंसली रूलर्स थे, उनकी सारी कमियों के बारे में एक आम जनता के बीच में ज्ञान हो, उनको नॉलेज हो। तो उसके लिए ये जो मेंबर्स थे ना, जयनारायण व्यास, गिरधरलाल जैसलमेरिया, कानमल, भंवर सराफ, ऐसे करके तो इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था सीक्रेट न्यूज़पेपर डिस्ट्रीब्यूशन में। ये इंस्टीट्यूशन है, ये भी 1921 के बाद में इनएक्टिवेट हो गया था, पर इस इंस्टीट्यूशन को फिर बाद में रिप्लेस कर दिया गया था मारवाड़ हितकारिणी सभा। तो मारवाड़ सेवा संघ को किसने रिप्लेस किया? मारवाड़ हितकारिणी सभा ने। अब देख लेते हैं मारवाड़ हितकारिणी सभा के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसको इस्टेब्लिश कब किया गया? जब मारवाड़ सेवा संघ इनएक्टिवेट हो गया तो 1921 में, on the place of, simple सी बात है, मारवाड़ सेवा संघ। यहाँ पर आप देखोगे तो जब महाराजा ऑफ जोधपुर ने एक ऑर्डर निकाला कि बोला जितने भी फीमेल एनिमल्स हैं ना उनको जोधपुर या मारवाड़ वाले रीजन से बाहर निकाल दो, तो इस ऑर्डर को ऑब्जेक्ट किया गया था मारवाड़ हितकारिणी सभा ने। ये ऑर्डर तो डिक्लेयर किया गया था 29 अक्टूबर 1923 को, बट प्रोटेस्ट बहुत सारे लेवल पे किए गए थे मारवाड़ हितकारिणी सभा के द्वारा। इस वजह से फिर महाराजा ने इस ऑर्डर को विड्रॉ कर लिया था अल्टीमेटली 15 अगस्त 1924 को। ठीक है, जयनारायण व्यास जो थे वो बहुत इंपॉर्टेंट लीडर रहे हुए हैं मारवाड़ की तरफ से, मारवाड़ वाले रीजन से, जोधपुर से स्पेसिफिकली। इनके नाम से यूनिवर्सिटी, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस आप जोधपुर में स्टैब्लिश देख सकते हो। तो जयनारायण व्यास जो हैं वो ब्यावर चले गए थे मारवाड़ छोड़ करके, किस लिए कि कैसे भी करके इनके मेंबर्स को ह्यूमिलिएट किया जाए, तो उस ह्यूमिलिएशन से बचने के लिए। क्यों? क्योंकि इनकी एक्टिविटीज़ कहीं ना कहीं हाईलाइट होना शुरू हो गई थी। अब हाईलाइट होने लग गई तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश रूल और जो प्रिंसली स्टेट्स दोनों मिल करके इनके ऊपर एक अटैक कर सकते थे या फिर कैसे भी करके इनको देश निकाला दे सकते थे, एक्सपल्शन हो सकता था। तो उस एक तरीके से आप डिसग्रेस, दैट मीन्स उस मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो उनकी बेइज्जती ना हो, उसको अवॉइड करने के लिए वो फिर खुद से ही मारवाड़ छोड़ करके ब्यावर चले गए थे। कब? 19 मार्च 1925 को। आप देखोगे Rajasthan Seva Sangh जो कि ब्यावर से भी ऑपरेट हो रहा था, अजमेर वाले रीजन से ऑपरेट हो ही रहा था, तो उसके मेन जो हेड थे ना उनका नाम था Maniklal Kothari. All in all मतलब सर्वे सर्वा, Rajasthan Seva Sangh के सर्वे सर्वा माणिकलाल जो थे उनको एडिटर की तरह अपॉइंट किया गया फिर तरुण राजस्थान के लिए। तरुण राजस्थान अपन ऑलरेडी देख चुके हैं, नवीन राजस्थान को रिप्लेस किया गया तरुण राजस्थान के द्वारा, और तरुण राजस्थान के जो एडिटर थे उनका नाम था मणिकलाल कोठारी। अब ये जो मारवाड़ हितकारिणी सभा थी ये भी दो बुक्स पब्लिश करने के लिए बहुत जान पहचान में आई थी, बहुत फेमस हुई थी। उनमें थी एक तो पोपाबाई की पोल, ठीक है, एक तो क्या थी पोपाबाई की पोल और दूसरी थी मारवाड़ की अवस्था। तो ये दोनों बुक्स आप याद रखना कि ये कौन से इंस्टीट्यूशन के द्वारा पब्लिश की गई थी, इनका पर्पज़ क्या था। पर्पज़ अपन जानते हैं, पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करना, पर्टिकुलरली मारवाड़ रीजन में। ठीक है, तो इस तरीके से ये दोनों बुक्स कब पब्लिश हुई थी, 1929 में। तो ये हो गई अपनी मारवाड़ हितकारिणी सभा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट इंस्टीट्यूशन, ये है मारवाड़ यूथ लीग। ये ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको क्रिएट किया गया था वहीं के रेजिडेंट्स, मतलब एक रेजिडेंट थे जयनारायण व्यास जी, जिनकी बात अपन ऑलरेडी कर चुके हैं, उनके घर पे ही, उनके रेजिडेंस पे ही ये मारवाड़ यूथ लीग को स्टैब्लिश किया गया था जोधपुर में 10 मई 1931 को। यहाँ पर ये डिसाइड किया गया था कि एक सोशल अवेयरनेस लेके आनी है लोगों में जो कि गांव में रह रहे हैं या फिर वो जोधपुर में रह रहे हैं। कहने का मतलब आप मारवाड़ जो प्रिंसली स्टेट था उसकी कंट्री साइड और साथ में जो मेन सेंटर था वहाँ के लोगों में एक सोशल अवेयरनेस लेके आने के लिए इस मारवाड़ यूथ लीग को स्टैब्लिश किया गया था टेंथ मई 1931 को जय नारायण व्यास जी के घर पर ही जोधपुर में। ठीक है, इसके मिनिस्टर बने इस यूथ लीग के, उनका नाम था मानमल जैन। इसी तरीके से यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट डिमांड जो ये यूथ लीग करती थी वो थी रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का और साथ में सिविल राइट्स का। देखो कितनी अवेयरनेस आनी शुरू हो गई थी राजस्थान के लोगों में, कुछ लीडर्स में। तो ये जो आज अपन जिन राइट्स की बात कर रहे हैं, आज जिन राइट्स के बेसिस पे बहुत से आर्टिकल्स मैं रोज़ डिस्कस करता हूँ आपके साथ में इंडियन एक्सप्रेस एडिटोरियल में, तो वो राइट्स कहाँ से आए हैं, किस तरीके से लोगों में जागरूकता आई है, वो जानना हमारे लिए वैसे देखो इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हिस्ट्री देखो कितनी इंपॉर्टेंट अपने आप में। फिर बाद में देखें इस मारवाड़ यूथ लीग को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इलीगल डिक्लेरेशन कर, डिक्लेयर करने की एक कोशिश शुरू कर दी थी। तो इस चीज़ को भांप लिया, पहले से ही आइडिया लग गया था इसके मेंबर्स को। तो उन्होंने फिर बाल भारत सभा करके एक नया इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर दिया साइड में। समझ रहे हो आप मेरी बात को? मारवाड़ यूथ लीग को ब्रिटिश गवर्नमेंट वहाँ के प्रिंसली किंग के साथ मिलके और इस मारवाड़ यूथ लीग को इलीगल डिक्लेयर करने ही वाले थे कि इससे पहले ही जो मारवाड़ यूथ लीग के मेंबर्स थे उन लोगों ने मिलकर के बाल भारत सभा नाम से एक नया इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर दिया। और इस इंस्टीट्यूशन का मिनिस्टर बनाया गया छगन राज, इसका बना दिया गया का, मिनिस्टर छगन राज चोपरासनी वाला। ठीक है, छगन राज चोपरासनी वाला ये इसका मिनिस्टर बन जाता है। फिर मारवाड़ यूथ लीग के प्लेस में जो बाल भारत सभा बनाई जाती है उसका मिनिस्टर।
इसी टाइम पे गणेशी लाल उस्ताद जो कि गवर्नमेंट सर्विस में थे, उन्होंने गवर्नमेंट सर्विस से रिज़ाइन किया और अपनी पोइम्स के थ्रू मास पॉलिटिकल अवेकनिंग के लिए काम करना शुरू कर दिया। मतलब अपनी कविताओं के थ्रू लोगों में एक राजनीतिक जागरूकता लाने का काम किया। गरीबों की आवाज़ करके एक बुक थी इनकी खुद की, जिसमें पोइम्स ही पोइम्स थी गणेशी लाल की। 1932 में मारवाड़ हितकारिणी सभा, जिसके बारे में अपन ऑलरेडी देख चुके हैं, उसको इलीगल डिक्लेयर कर दिया था। और अगले ही साल मतलब 1933 के टाइम पे बाल भारत सभा और मारवाड़ी यूथ लीग, इन सब को मिला करके गवर्नमेंट ने इलीगल डिक्लेयर कर दिया था। तो ऐसे करके 1932-33 आते आते मारवाड़ में एक भी एक्टिव इंस्टीट्यूशन नहीं बचा था जो कि ओपनली काम कर रहा हो। That means सभी ये जो तीन इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन थे, मारवाड़ हितकारिणी सभा, बाल भारत सभा और बाल भारत सभा जो कि मारवाड़ यूथ लीग की जगह बनी थी वो, तो ये तीनों इंस्टीट्यूशन को इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया था 1932-33 के बीच में। ठीक है, अब देख लेते हैं नेक्स्ट इंस्टीट्यूशन, वो है अमर सेवा समिति। इसको स्टैब्लिश किया गया था प्यारेलाल गुप्ता के द्वारा 1922 में चिड़ावा, जो कि खेतड़ी के पास में झुंझुनू जिले में आता है, वहाँ पर इसको स्टैब्लिश किया गया था। मेन पर्पस थे कि सोशल इविल्स जो थे हमारे समाज में, जो सती प्रथा को मान लो या फिर दहेज प्रथा को मान लो या फिर कर्ज, ये जो कर्ज की जो व्यवस्था होती है किसी की डेथ के बाद में, वो सारी, उन सारे इविल्स के अगेंस्ट में ये अमर सेवा समिति काम करती थी। सोशल सर्विसेज जो होती थी, जिनके बेसिस पे कहीं ना कहीं डाउन ट्रोडन सेक्शन या गरीबी के अंदर लोगों को ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता था, तो सोशल रिफॉर्म्स के लिए अमर सेवा समिति ने मेनली काम किया। ठीक है, अमर सेवा समिति के जो मेंबर्स थे वो खादी के कपड़े पहनते थे और किस तरीके से जो आज सैनिक पहनते थे, उस टाइम पे सैनिक जो पहनते थे ना खादी के कपड़े, उसी तरीके के कपड़े ये पहनते थे, एक आर्मी के तरीके से आते थे। ठीक है, साथ में इन्होंने लाठी चलाना सीखा, जिसको अपन ब्लैक जैक बोलते हैं, ब्लैक जैकिंग सीखी और साथ में परेड भी किया करते थे ये एक तरीके से डिसिप्लिन वे में अपनी लाइफ को परस्यू करने के लिए। तो ऐसे करके अमर सेवा समिति कहाँ से एसोसिएटेड हो गई? चिड़ावा खेतड़ी से। नेक्स्ट जो इंस्टीट्यूशन है वो है Azad morcha Jaipur. इसको स्टैब्लिश किया गया था जयपुर में, कब? 14 से 15 सितंबर 1942 को। और लीडर कौन थे? बाबा हरीश चंद्र। तो ये नाम आप याद ही रखना कि Azad morcha के मेन लीडर कौन थे, तो वो थे बाबा हरीश चंद्र। बाबा हरीश चंद्र के अलावा कौन-कौन और थे इनके साथ में, जैसे दौलत भंडारी, गुलाब चंद कासलीवाल, विजेंद्र जैन और रामकरण जोशी, ऐसे करके बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ थी जिन्होंने इस स्टैब्लिशमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन किया था।
ये जो ऑर्गेनाइजेशन था आज़ाद मोर्चा जयपुर का, उसने क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 में शुरू हुआ था, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, जो कि एक एंटी ब्रिटिश मूवमेंट था, ब्रिटिश राज को उखाड़ फेंकने के लिए जो एक मेथड था या फिर जो मूवमेंट था। ये जो मूवमेंट था ये मेनली नॉन वायलेंट था, अहिंसक मेंबर्स इसके ज़्यादा थे, गांधीवादी अपन कह सकते हैं। बट इसकी मेंबरशिप को देखोगे तो कुछ ऐसे पार्टिसिपेंट्स भी थे, ऐसे मेंबर्स भी थे जो कि रेवोल्यूशनरी एटीट्यूड रखते थे, क्रांतिकारी एटीट्यूड रखते थे। इस इंस्टीट्यूशन ने जयपुर के अलावा शेखावाटी वाले रीजन में भी पॉलिटिकल अवेकनिंग का काम किया, लोगों में राजनीतिक जागरूकता के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। जैसे जैसे आगे बढ़े तो जवाहरलाल नेहरू की इंस्पिरेशन लेकर के इस आज़ाद मोर्चा ने अपने आप को जयपुर प्रजामंडल में मर्ज कर लिया था 1945 में। तो ऐसे करके आज़ाद मोर्चा और जयपुर की अपन ने बात की। तो ये फर्स्ट पार्ट आज अपना यहीं कंप्लीट होता है। सेकंड पार्ट आपको कल मिल जाएगा, जिसमें अपन बची हुई और इंस्टीट्यूशंस है ना, जिन्होंने राजस्थान में पॉलिटिकल अवेकनिंग और we can say awareness spread करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ एसोसिएटेड थी, उनके बारे में भी अपन, अपन डायरेक्टली इनडायरेक्टली जानने की और कोशिश करेंगे। तो इस तरीके से ये डिस्कशन अपना यहीं ख़त्म होता है। Thank you very much. और एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ कि नोट्स जो हैं वो आप जल्दी से जल्दी अवेल कर लीजिए, क्योंकि अभी फर्स्ट मंथ ही आपको राजस्थान ज्योग्राफी और जो भी आपकी, अ, स्टैंडर्ड प्राइसेस हमने फिक्स कर रखी हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। वो फिर राइज हो रही हैं एक महीना जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा, 13 सितंबर से ये आप, आपके लिए स्कीम शुरू हुई थी नोट्स की, वो फिर नेक्स्ट मंथ जो आएगा थर्टीन अक्टूबर, उस टाइम पे नोट्स थोड़े से राइज हो जाएंगे, प्राइस राइज कर दी जाएगी, ठीक है। तो आपके लिए स्पेसिफिकली शुरुआत में ये थोड़ी सी कंसेशनल स्कीम शुरू की गई थी, तो आप उसको जल्दी से जल्दी अवेल कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए, thank you very much for watching this video.